हो ये आए है सम्मान में हमें मेह फिले सजाए बैठे हैं सीरी सरवन जी के चागत में हमें तलक बिछाए बैठे हैं ये आए है सम्मान में हमें तलक बिछाए बैठे हैं सरवन जी के चागत में हमें तलक बिछाए बैठे हैं मेरे दिन लिकड़े सुबहातार के चब याद तुम्हारी आती है जब तुम मेह फिल में तुम मेह फिल में आते हो सम्मान खुद ही जल जाती हैं हम भी हिर्दे में स्रद्धा के रहे हम भी हिर्दे में सरदा के धी ज़ाए बैठे हैं स्वागत में हमें पलग में चाए बैखते हैं और आज के ये जितने भी दानी दाता हैं उनके स्वागत में ये गीत रख रही हूँ इसी स्वागत गीत में खुशोकर आदर्निय लाला राम अगरवाल जी भीवानी से वह भी किस सरुपे का प्रुषकार हमारी पाटी के लिए देते हैं अगलवार साब के लिए जोड़ दर परकाश गर्ग जी हैं यह भी बहुत बड़े दानी एक बर इनके लिए भी तालिया ताली हलकी पड़ रही है आप सभी के वीच में देखलो अगर को माता का उतार चाते हो दान पढ़िया चाते हो तो तो तालिया जोरदार बजाय करो यह इस तरह के इंसान है कि चाहे कोई परकाश गरग जैसारे को दुन और रात नहीं देख्या इनके तरसे इनके तरसे आथा कोई ठाली हाथ नहीं देख्या रागले हाथ से खाली हाथ नहीं देख्या मेरे गौमाता करीबों का रे गौमाता नहीं पोका तुख दरत में टाये बैते हैं इसरवण जी के स्वाधत में हमें फलक में चाये बैते हैं और आज हमारे इस कारिक्रम के मुख्य अतीती हैं आदरनीय सरवण कुमार गर्ग जी और आदरनीय चेर्मेन साब इस स्वागत गीत पे किस रुपे का प्रुषकार दे रहे ठोड़े हैं जी इस स्वागत गीत पे खुशो कर देते हैं बहुत बहुत अनियमात करती हूँ और जो अगली लाइन है शायद वो चले गए बैठे हैं अमित भाई बैठे हैं कोई दिक्कत नहीं अमित जी बैठे हैं और गोरफ जैन जी शाय चले गए हैं उन दोनों के लिए हैं उन्होंने भी आज इतना बड़ा दान के लिए किया है या तो करन वली इतना बड़ा दानी था या फिर आज यहां पे इतने बड़े बड़े दानी आये हुए हैं जो गोमाता के लिए दान कर रहे हैं अमीत जैन जी के लिए और गोरव जैन जी के लिए एक बड़ जोर दार तालिया हो जाय जी जोर दार तालिया और हम भी अपनी छोटी सी कलम से उनके बारे में लिखते हैं क्या बताया कभी ने अमीत जैन और गोरव जैन की शंदर शान शकल के दूँ करण जैसे करण जैसे तानिक हो या वीर शुरम बल कह दो करण जैसे दाटिंक हो या वीर शिरमक बले कह दो मेरे अपने दिली के अंदर तुम्रे हान सजाए बेटे हैं वेरी शरवन जी के स्वागत में हमें पलक में चाए देखे हैं और हमारे इस गउशाला के परधान है आदरनी ग्रीश जैन जी और तरक्की पर तरक्की इस गउशाला में हमारे ग्रीश जैन जी करवा रहे हैं और और भी करवाएंगे और हमारे नत्थु जैन जी जो हमारे मंच के संचारक जी हैं उनके लिए भी दो लाईने लिखी हैं क्या बताया कभी ने ग्रीश जैन जी कोशाला की ग्रीश जैन जी कोशाला की करके तरक्की दिखा देंगे नत्थु जैन जी नत्थु जैन जी संचालक का पूरा प्रण निवादेंगे तेरी सरवन जी के सागत में हमें फलक के चाये बेखे हैं ये आए हैं समान में हमरे आए हैं समान में हमें दिले सजाए बेखे हैं सरवन जी के सागत में हमें पलक के चाये बेखे हैं